Students, today we will start new chapter, chapter 11. First we will discuss about some shapes. कुछ शेप दे रखे हैं आपको 2D and कुछ 3D shapes दे रखी हैं। 2D shapes में हमने सबसे पहले लिया है रेक्टेंगल। तो 2D shape में पहले डिफरेंस क्या होता है 2D shape and 3D shape. जैसे अगर आप रूम की बात करो, अगर हम फ्लोर की बात कर रहे हैं तो वो हमारा 2D है। अगर मैं कंप्लीट रूम की बात कर रहा हूँ तो 3D image में आ जाता है। 3D image में हाइट भी इंक्लूड होती है, आपको चीज़ खड़ी भी दिखाई दे सकती है, आप उसको स्टैटिक रख सकते हो, वो 3D shapes में आता है। तो जैसे आपने शेप लिए 3D में क्यूब, क्यूबॉइड एंड सिलेंडर, तीन ही शेप में हमारे सिलेबस में। और यहाँ 2D shape में है rectangle, square, triangle, circle, rhombus, parallelogram, trapezium and normal quadrilateral, जिसकी फोर साइड होती हैं। तो सबसे पहले आप रेक्टेंगल पे आ जाओ। तो अगर रेक्टेंगल की बात करें तो आपको आपको पता है कि how to find area. Area जो रेक्टेंगल का होता है वो होता है length multiply by breadth. Perimeter भी आपको पता है क्या होता है, two into length plus breadth. Next है आपका स्क्वायर। अगर स्क्वायर में ऑल साइड्स आर इक्वल और all angles are equal, diagonal bisect each other, diagonal also equal. तो स्क्वायर की बात करें तो एरिया होता है क्या, साइड मल्टीप्लाई बाय साइड। अगर पेरीमीटर की बात करें तो फोर इंटू साइड। तो इजी है, ये हमने बहुत पहले से भी किए हुए हैं। फिर आती है आपकी ट्रायंगल, और ट्रायंगल का एरिया होता है जिस पे परपेंडिकुलर ये जो हाइट होती है उसको हम परपेंडिकुलर जो थर्ड साइड को बाइसेक्ट करता है उसको हम हाइट कहते हैं, परपेंडिकुलर डिस्टेंस होता है ये, उसी को हाइट कहते हैं। और जिसके ऊपर ये परपेंडिकुलर कट करता है जिस लाइन को, वो आपका क्या होता है, बेस होता है। तो ये हो गई आपकी हाइट और ये हो गया आपका बेस। तो अगर हमें एरिया ऑफ ट्रायंगल निकालना हो तो how to find area of triangle, one by two base into height. अगर पेरीमीटर की बात की जाए तो सम ऑफ थ्री साइड होता है, क्योंकि तीन साइड से ट्रायंगल बनता है, तो सम ऑफ थ्री साइड्स। अब बात आती है आपकी सर्कल की। सर्कल में रेडियस इंपॉर्टेंट होता है, तो ये आपका रेडियस हो गया। अगर मैं इसके एरिया की बात करूं तो एरिया होता है इसका पाई आर स्क्वायर, एंड अगर आप इसकी सरकमफ्रेंस या पेरीमीटर की बात करो तो ये होता है टू पाई आर. इसमें दो चीज़ें और आती हैं, एक कंप्लीट सर्कल होता है और एक सेमी सर्कल होता है। अगर सेमी सर्कल की बात हो रही हो तो सेमी सर्कल सर्कल का हाफ होता है, तो आपका एरिया भी क्या हो जाएगा सेमी सर्कल में। अगर हम सेमी सर्कल की बात करें तो एरिया भी वन बाई टू मतलब हाफ हो जाएगा, और जो आपका पेरीमीटर है वो टू पाई आर था, हाफ होके कितना हो जाएगा पाई आर. तो ये आपका किसके केस में होंगे, सेमी सर्कल के केस में। ये आपका सर्कल है, ये ट्रायंगल था, दिस वन इज सर्कल, और ये आपका क्या है, सेमी सर्कल।
अब नेक्स्ट टू डी शेप की बात करें तो रोम्बस होता है। रोम्बस भी सेम एज इट इज क्या होता है, स्क्वायर होता है, बस उसके जो एंगल होते हैं ये 90 नहीं होते, बट इन दोनों का सम 180 ही होता है। ऑल साइड्स आर इक्वल, चारों साइड्स इक्वल होती हैं। डायगोनल बाइसेक्ट करते हैं at right angle. How to find area, देखो अगर हाइट गिवन है और बेस गिवन है तो इसका एरिया भी, रोम्बस का एरिया भी क्या होगा, जो पैरेललोग्राम का एरिया होता है वही होगा, एरिया होगा base into height. But in case आपको डायगोनल गिवन है, ये डायगोनल डी वन है, ये डायगोनल डी टू है, दोनों डायगोनल अगर गिवन है देन इसका एरिया हम डायगोनल के ऊपर लेंगे तो one by two D one into D two, half of product of the diagonal हो जाएगा if diagonals are given. And perimeter क्या होता है, फोर इंटू साइड होता है, क्योंकि ऑल साइड्स आर इक्वल, चारों साइड का सम करेंगे तो सेम आएगा। नेक्स्ट आपका क्या है, पैरेललोग्राम। पैरेललोग्राम में क्या होता है, एक रेक्टेंगल को टेढ़ा कर दिया जाता है। रेक्टेंगल में ईच एंगल इज 90, बट इसमें 90 नहीं होते, बट इसके अपोजिट होते हैं। अगर इसका एरिया फाइंड करना है तो पैरेललोग्राम का एरिया होता है बेस इंटू हाइट। ये आपका बेस हो जाएगा और ये आपकी हाइट हो जाएगी। तो बेस इंटू हाइट आप किसका एरिया फाइंड कर सकते हो, पैरेललोग्राम का। अगर बात करें हम पेरीमीटर की, तो देखो पैरेललोग्राम में भी अपोज, ये बी है तो ये बी है, ये ए है तो ये ए है। अगर मैं इन चारों साइड का सम करूंगी तो पेरीमीटर आएगा two into A plus B. Next आपका ट्रेपीजियम। ट्रेपीजियम शेप जो होती है वह उसमें दो पैरेलल साइड होती है, दो नॉन पैरेलल साइड होती है। तो इसमें ये दो पैरेलल साइड हो गई और ये दो नॉन पैरेलल साइड हो गई। इट मीन्स दो पैरेलल साइड है, आपको सिर्फ इसमें क्या चाहिए, पैरेलल साइड चाहिए। अगर पैरेलल साइड आपकी ए और बी है, अगर मैं इसका एरिया फाइंड करूं तो जो इसका एरिया होता है one by two sum of parallel side, parallel side का सम इनटू में हाइट, और हाइट आपने एच ले रखी है तो ये आपकी हाइट हो जाएगी। पेरीमीटर सम ऑफ फोर साइड तो आप राइट कर सकते हो। पेरीमीटर हो जाएगा इसका सम ऑफ फोर साइड, जो भी गिवन है फोर साइड्स उनका सम कर दो, पेरीमीटर आ जाएगा। नेक्स्ट आपका क्वाड्रिलेटरल। क्वाड्रिलेटरल में एक कॉमन डायगोनल होता है जिसको हम डी कहते हैं। एक हाइट होती है एच वन और एक हाइट होती है एच टू। एक्चुअल में क्वाड्रिलेटरल को दो ट्रायंगल में डिवाइड कर दिया है, एक ट्रायंगल ये है और एक ट्रायंगल ये है। तो अगर मुझे इन पूरे क्वाड्रिलेटरल का एरिया निकालना है तो आप डायरेक्ट निकाल सकते हो वन बाई टू, सिर्फ हाइट को ऐड कर दो H one plus H two और इन टू में ये जो कॉमन डी है ये आ जाएगा, और perimeter sum of all four side. तो ये थे, थे टू डी शेप जिनका हमने एरिया फाइंड किया, क्योंकि टू डी शेप में एक वॉल्यूम नहीं होता, वॉल्यूम किस में होता है, थ्री डी शेप्स का होता है। तो अब आ जाओ हम एरिया एंड वॉल्यूम डिस्कस करेंगे। ये जो आपको थ्री, थ्री डी शेप दे रखी है, सबसे पहले आप क्यूब पे आ जाओ तो आपको पता है कि क्यूब किससे बना है, सिक्स स्क्वायर मिलके क्या बनाते हैं, क्यूब बनाते हैं।
क्यूब और क्यूबॉइड में यही डिफरेंस होता है, इसकी लेंथ ब्रेथ और हाइट तीनों सेम होती हैं और इसकी लेंथ ब्रेथ और हाइट डिफरेंट होती है। अगर तीनों सेम है तो क्यूब है और तीनों डिफरेंट है तो क्यूबॉइड है। अगर मुझे इसका निकालना है और ईच साइड इज ए, तो आप एक स्क्वायर का एरिया निकालते हो ए स्क्वायर। अगर हम मैं सिक्स से मल्टीप्लाई कर दूं तो ये टोटल एरिया हो जाएगा किसका, क्यूब का। तो अगर आपको एरिया ऑफ क्यूब लिखना है तो एरिया ऑफ क्यूब हो जाएगा सिक्स मल्टीप्लाई ए स्क्वायर। अब बात करें वॉल्यूम की, वॉल्यूम आपका होता है बेस एरिया इनटू में हाइट। आपको कोई भी शेप दे रखी है उसका सिर्फ आपको क्या चाहिए, बेस एरिया चाहिए, मल्टीप्लाई कर दो हाइट से। अगर मैं इसकी बेस एरिया की बात करूं तो ये इसका बेस है और बेस स्क्वायर है तो बेस एरिया क्या होगा, ए स्क्वायर, और इसकी हाइट भी ए है तो ए, तो इसका वॉल्यूम हो जाएगा ए की पावर थ्री। तो आप बिना याद किए हुए भी अपने इन चीज़ों को समझ सकते हो। अगर आपको याद है कि आपका जो क्यूब फॉर्मेशन होती है वो सिक्स स्क्वायर से मिलके होती है, तो आपको एक स्क्वायर का एरिया पता होता है, ए स्क्वायर सिक्स से मल्टीप्लाई कर दो, सिक्स ए स्क्वायर हो जाएगा। एंड वॉल्यूम क्या होता है, बेस एरिया इंटू हाइट होता है। बेस एरिया अगर ये स्क्वायर है तो ए स्क्वायर बनेगा एंड हाइट भी ए है तो ए क्यूब आ जाएगा। सिमिलरली अगर आप क्यूबॉइड को देखो तो इसमें छः रेक्टेंगल रेक्टेंगल हैं। छः रेक्टेंगल की बात करें तो ये लेंथ है, ये ब्रेथ है और ये हाइट। अगर मैं नीचे वाली रेक्टेंगल लूँगी तो एल बी एरिया आएगा इसका, सेम ऊपर वाली है उसका भी एल बी आएगा। ऐसे करके अगर मैं इसका एरिया निकालूं तो टू एल बी बनेगा और two B H and two H L. छः रेक्टेंगल का एरिया ये आएगा। इसमें से टू कॉमन ले लेते हैं हम और सीधा लिख देते हैं एल बी, बी एच और H L. This is the area of cuboid. Now how to find volume. इसके वॉल्यूम के लिए आपको पता है कि बेस एरिया चाहिए और base area again length multiply breadth है, तो लेंथ मल्टीप्लाई ब्रेथ इनटू में हाइट होता है, तो एल बी एच इसका वॉल्यूम हो जाएगा। फिर वो कंडीशन हमें देगा, कंडीशन के अकॉर्डिंग अगर लेंथ वो कहेगा कि छत नहीं लेनी, फ्लोर नहीं लेना या साइड वाली वॉल नहीं लेनी, ये नहीं लेना, तो हम इसमें से माइनस करते हुए चले जाएंगे। पर्टिकुलर एक फॉर्मूला है उसको याद कर लो, वो है आपका two L B, B H और एच एल। अब आता है आपका सिलिंड्रिकल। सिलिंड्रिकल जो शेप बनती है एक्चुअल में ये किससे बनती है, एक रेक्टेंगुलर शीट होती है। आप इसको एल बोलो बोलते हो, इसको बी। इसको फोल्ड करो, जब आप इसको फोल्ड करोगे तो ये जो एल है ये कन्वर्ट हो जाएगा किस में, सर्कल में, जो क्या बन गया आपका टू पाई आर. आपको भी पता है कि अगर ये इस शेप में कन्वर्ट होता है तो ये टू पाई आर है। एंड ये जो शीट है ये वाले फोल्ड करके ऐसा एक सर्कल बनाएगी। आप घर पे ट्राई कर सकते हो, एक पेज को फोल्ड करके देखो, फोल्ड करोगे तो उस शीट से क्या बनेगा, सिलेंडर। और जो एल है वो किस में कन्वर्ट हो जाता है, टू पाई आर में, और जो बी है वो किस में कन्वर्ट हो जाता है, एच में। अगर मैं इसके एरिया की बात करूं तो नॉर्मली एरिया क्या होता है, length multiply by breadth. It means इसमें भी इन दोनों की मल्टीप्लाई करूंगी तो two pi r into H. तो कहाँ से आया इसका एरिया, रेक्टेंगुलर शीट से ही आया है, तो एरिया हो गया इसका टू पाई आर एच। ये होता है लेटरल सरफेस एरिया। अब पहली बात आती है कि लेटरल सरफेस एरिया क्या होता है, जिसमें टॉप और बॉटम नहीं होते उसको लेटरल सरफेस एरिया कहते हैं। अगर कोई कहे कि भाई ये नीचे से, आ, अभी दो चीज़ों में बच्चे कंफ्यूज रहते हैं कि मैम टोटल सरफेस एरिया क्या है, आपको इतना नहीं सोचना, वो जैसी कंडीशन दे रहा है उसके अकॉर्डिंग चलो। अगर टोटल की बात कर रहा है तो उसमें ये चीज़ भी इंक्लूड हो जाती है। आपका नीचे वाला बेस एरिया ऊपर वाला बेस एरिया भी ऐड हो जाता है, देन आपका एरिया हो जाता है टू पाई आर एच, तो आपका शीट का है। अब मैं नीचे वाले सर्कल और इसका सर्कल का लूँगी तो यहाँ पे टू पाई आर स्क्वायर, एक सर्कल का एरिया पाई आर स्क्वायर होता है और आप दो सर्कल ऐड कर रहे हो तो टू पाई आर स्क्वायर लोगे, तो यहाँ से निकलता है टोटल सरफेस एरिया। आप इसमें से क्या कॉमन ले लेते हो, टू पाई आर कॉमन ले लेते हो, ये हो जाएगा एच प्लस आर. तो याद करने की जरूरत नहीं, हो सकता है वो नीचे से कहे कि क्लोज है, ऊपर से ओपन है, देन हम एक पाई आर स्क्वायर ऐड करेंगे, दोनों तरफ से बंद है तो दो पाई आर स्क्वायर, डिपेंड करेगा जैसे क्वेश्चन में सिचुएशन आएंगी। तो व्हाट इज द वॉल्यूम, अगर इसके वॉल्यूम की बात करें तो बेस एरिया फिर आपका सर्कुलर है तो ये हो जाएगा आपका पाई आर स्क्वायर इंटू में हाइट, तो आपका वॉल्यूम हो गया पाई आर स्क्वायर एच। तो ये तो फॉर्मूले regarding chapter 11। Now come to the exercise 11.1। This is exercise 11.1, question number 1 of this exercise. Given that आपको दो फील्ड दे रखी है, एक स्क्वायर फील्ड है और दूसरी रेक्टेंगुलर फील्ड है। स्क्वायर फील्ड की आपको साइड गिवन है तो ऑल साइड्स इक्वल होती हैं, तो, uh, all sides are given, but in the rectangular field length is given, breadth नहीं है हमारे पास, बट उसके लिए इसने आपको क्या दे रखा है, सेम पेरीमीटर। सेम पेरीमीटर का मतलब स्क्वायर का पेरीमीटर इक्वल है पेरीमीटर ऑफ स्क्वायर इक्वल है पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल। अब आपको अच्छे से पता है पेरीमीटर ऑफ स्क्वायर होता है 4 इंटू साइड और पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल होता है 2 into length plus breadth. इसकी साइड आपको गिवन है 60, 2 लेंथ गिवन है आपको 80, प्लस आपको ब्रेथ फाइंड करनी है। देखो फाइंड करने के लिए 2 यहाँ पे क्या कर रहा है मल्टीप्लाई, यहाँ आके क्या करेगा डिवाइड, वहाँ क्या बच गया 80 प्लस बी। अब देखो इसको रिड्यूस करोगे तो ये 30 आ गया, 120 आ जाएगा, ये प्लस 80 है इधर आके माइनस 80 हो जाएगा और वहाँ सिर्फ ब्रेथ रह जाएगी। और जब आप इसको माइनस करोगे तो बी की वैल्यू आएगी आपकी 120 में से अगर 80 गया तो 40 मीटर। तो आपने ब्रेथ फाइंड कर ली। अब आपको चेक करना है इनका एरिया, कि इसका एरिया कितना है और इस फील्ड का एरिया कितना है। तो सबसे पहले एरिया ऑफ स्क्वायर फील्ड निकालो। एरिया ऑफ स्क्वायर फील्ड होता है side multiply by side, side multiply by side मतलब 60 मल्टीप्लाई बाय 60, तो एरिया हुआ इसका 3600 मीटर स्क्वायर।
देन आपको एरिया निकालना है किसका, रेक्टेंगल का। एरिया ऑफ रेक्टेंगल क्या होता है? एरिया ऑफ रेक्टेंगल होता है length multiply by breadth. Length given थी आपको 80 और ब्रेथ आपने फाइंड कर ली 40, तो ये आया आपका 3200 metre square. Which field has larger area? कौन सी फील्ड के पास ज़्यादा एरिया है, स्क्वायर के पास या रेक्टेंगल के पास? तो square has larger area, square के पास लार्जर एरिया है और उस फील्ड का पार्ट ए, तो part A is the right answer. अब आपको क्वेश्चन नंबर 2 दे रखा है। आ, कौशिक है, कौशिक का ये प्लॉट है, प्लॉट के अंदर वो एक हाउस, आ, बनाया हुआ उसने और आप वो डेवलप करना चाहता है इस गार्डन एरिया को। गार्डन एरिया को डेवलप करने के लिए उसने रेट दे रखा 55 मीटर पर मीटर स्क्वायर। एक मीटर स्क्वायर के लिए वो 55 रुपीज़ देता है। आपको टोटल कॉस्ट निकालनी है, तो ये चीज़ तो आपकी क्लियर हो गई कि गार्डन का एरिया हमें निकालना है तभी हम उसकी कॉस्ट निकाल पाएंगे। और गार्डन के एरिया के लिए मुझे पूरा एरिया चाहिए और पूरे एरिया में से मैं इस हाउस के एरिया को माइनस करने वाले हूँ। तो बहुत सिंपल है, पूरा जो आप उसका प्लॉट है वो स्क्वायर प्लॉट है, 25 ईच साइड इज 25। तो first find the area of plot. तो how to find area of plot, आपको साइड गिवन है, side of plot is 25 metre और एरिया निकालेंगे तो area of plot is side multiply side, मतलब 25 मल्टीप्लाई 25 और 625 मीटर स्क्वायर। अब मुझे किसका एरिया निकालना पड़ेगा, हाउस का एरिया, तब मैं माइनस करूंगी, मेरे पास गार्डन का एरिया आएगा। तो सबसे पहले लिखो length of house is 20 metre and breadth of house is 16 metre. Given है देखो 15 मीटर, ये आपको लेंथ दे रखी है 20 मीटर, ये ब्रेथ दे रखी है 15 मीटर। अगर आप इसका एरिया निकालोगे, area of house is 20 into 15, 15 to जा क्या होता है 30, 300 मीटर स्क्वायर। आपको क्या, क्या चाहिए, एरिया ऑफ गार्डन चाहिए। एरिया ऑफ गार्डन कैसे आएगा आपका, area of garden is area of plot minus क्या करना है आपको, एरिया ऑफ हाउस। देखो प्लॉट का एरिया आया आपका 625, हाउस का एरिया आया 300, तो सिंपल 625 में से 300 माइनस करोगे तो 325 आ जाएगा। 325 मीटर स्क्वायर आपका टोटल एरिया है किसका, गार्डन का। अब अगर हम कॉस्ट निकालें तो cost of 1 metre square is given 55 rupees और आपको कॉस्ट निकालना है कितना, 325 मीटर स्क्वायर। तो 55 को मल्टीप्लाई कर दो किसके साथ, 325 के, तो आपकी क्या आ जाएगी, कॉस्ट आ जाएगी। Now come to the next question, question number 3। आपको एक फील्ड दे रखी है क्वेश्चन नंबर 3 में, आपको इसका एरिया भी निकालना है और पेरीमीटर भी। तो एरिया एंड पेरीमीटर दोनों फाइंड करने हैं। एरिया और पेरीमीटर के लिए अब आपको पता है सबसे पहले हम इसका पेरीमीटर ही निकालेंगे, उसके बाद एरिया निकालेंगे। एरिया आपको, अ, एरिया के लिए देखो एक दे रखी है आपको रेक्टेंगल, इसमें ये रेक्टेंगल है, और ये दे रखा है आपको सेमी सर्कल और ये सेमी सर्कल। दो चीज़ें हैं एरिया के लिए, एक तो है आपकी रेक्टेंगल और दूसरा क्या है आपका सर्कल। तो वो तो इजीली फाइंड कर लेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। सबसे पहले हमारे पास क्या होना चाहिए, पेरीमीटर। पेरीमीटर का मतलब होता है किसी भी फील्ड का पेरीमीटर निकाल सकते हो। स्टार्टिंग पॉइंट यहाँ से ले लो। अब पहली बात हमारे पास ये लेंथ ही नहीं है, कौन सी लेंथ है, इतनी लेंथ है, ये वाली नहीं है। तो ये वाली फाइंड करने के लिए मुझे पहले ये निकालनी पड़ेगी। और आपको पता है कि ये सर्कल का क्या है, डायमीटर। अगर मैं रेडियस निकालूंगी तो सेवन बाय टू बनेगा, या इधर भी सेवन बाय टू, और इस पूरे ट्वेंटी में से अगर मैं लेंथ ऑफ रेक्टेंगल निकालना चाहूँ, length of rectangle is equal to twenty minus, देखो ये सेवन बाई टू हटा दो और ये सेवन, क्योंकि टोटल ट्वेंटी दे रखी है, seven by two plus seven by two, seven by two को सेवन बाई टू के साथ करोगे तो सेवन आ जाएगा, और ट्वेंटी में से सेवन गया, थ्री मीटर आपकी ये वाली लेंथ आ गई। अब आपको क्या चाहिए, ये आर्क चाहिए, और ये क्या है, सेमी सर्कल का पेरीमीटर है। तो अब आपको पता है सेमी सर्कल का पेरीमीटर क्या होता है, perimeter of semi circle pi r, खाली पाई आर होता है, ठीक है। बाकी अगर सर्कल का लोगे तो टू पाई आर होता है, उसका आधा, क्योंकि ये कंप्लीट नहीं है, पाई आर लोगे तो यहाँ क्या हो गया आपका पाई आर. अगेन ये लेंथ कितनी है आपकी थर्टीन, क्योंकि ये लेंथ थर्टीन है तो ये भी थर्टीन, और ये क्या है आपका पाई आर. तो अब आप राइट कर लो इसका क्या, पेरीमीटर ऑफ फील्ड। तो पेरीमीटर क्या होगा इसका, सबसे पहले आपने यहाँ से स्टार्टिंग की, यहाँ से स्टार्टिंग की तो थर्टीन प्लस क्या है, ये लेंथ क्या है आपकी पाई आर प्लस यहाँ फिर अगेन थर्टीन और अगेन पाई आर. आप जहाँ से शुरू किया था वहीं आगे, it means आपने पूरी बाउंड्री कवर कर ली। देखो पेरीमीटर में अंदर नहीं जाना होता, सिर्फ बाउंड्री पे रहना होता है। मैं यहाँ से चली और मैंने ये पूरी बाउंड्री कवर कर ली, मेरा क्या आ गया पेरीमीटर।
Everything is given. आपको इसका रेडियस गिवन है, रेडियस है आपको सेवन बाई टू और आपको बाकी कुछ चाहिए ही नहीं। पाई की वैल्यू क्या होती है आपकी ट्वेंटी टू बाई सेवन। तो यहाँ पुट कर दो। देखो थर्टीन प्लस थर्टीन कितना हो गया twenty six, pi r pi r क्या हो गया आपका टू पाई आर. पेरीमीटर निकालना है तो टू पाई आर, क्योंकि सेमी सर्कल का perimeter pi r plus pi r कितना हो जाएगा टू पाई आर. तो आर आपके पास है ट्वेंटी सिक्स एंड टू, पाई की वैल्यू होती है twenty two by seven, R आपने फाइंड किया है क्या है आपका सेवन बाई टू। तो यहाँ इसको सिंप्लीफाई करोगे तो ये कट जाएगा, तो आंसर आया ट्वेंटी सिक्स प्लस ट्वेंटी टू, तो फोर्टी एट मीटर आपका क्या आ गया पेरीमीटर। अब आपको क्या निकालना है एरिया। तो एरिया के लिए सबसे पहले रेक्टेंगल का एरिया निकालो, फिर semi circle plus semi circle क्या बन जाएगा आपका सर्कल, तो दोनों का एरिया निकालो। तो सबसे पहले लेंथ ऑफ रेक्टेंगल गिवन है आपको, देखो लेंथ सिर्फ इतनी है, अब हम निकाल चुके हैं लेंथ ऑफ रेक्टेंगल कितनी है आपकी thirteen metre and breadth of rectangle given है आपको सेवन मीटर। तो एरिया क्या हो जाएगा आपका, area of rectangle is equal to thirteen into seven, ninety one metre square. अब निकालो आप रेडियस, रेडियस गिवन है, रेडियस ऑफ सर्कल क्या गिवन है आपको, radius of circle seven by two metre. What is the area, आपको भी पता है एरिया ऑफ सर्कल क्या होता है, पाई आर स्क्वायर, पाई की value twenty two by seven, R seven by two into seven by two, तो ये आपका कैंसिल होके क्या आ जाएगा seventy seven by two metre square. आपको तो फील्ड का एरिया निकालना है, what is the area of field, तो उसमें आपके दोनों प्लस हो जाएंगे, area of rectangle plus area of circle. तो कितना निकाला हुआ आपने ninety one plus seventy seven by two, आप टू एलसीएम लो तो ये आएगा आपका one eighty two plus seventy seven. जब आप इसको ऐड करोगे तो ये आएगा two fifty nine by two, जब हम इसको डिवाइड करेंगे तो one twenty nine point five metre square. Now this is your question number three. You will try all the question of this exercise. Have a good day.